dd academy में आप सभी का स्वागत है। देखिए, आज प्रत्येक परीक्षा के लिए जरूरी, मतलब आप कोई भी ऐसा परीक्षा नहीं बोल सकते हैं जिसमें अंतर्राष्ट्रीय संगठन के मुख्यालय, अध्यक्ष या इससे जुड़े हुए कोई सवाल नहीं पूछे जा सकते हैं, नहीं पूछे जाते हैं, पूछे ही जाते हैं, हर परीक्षा में आते हैं। और देखिए, अगर बात करें तो 30 अंतर्राष्ट्रीय संगठन होते हैं और जिनके ऊपर जो सवाल बनते हैं वो 80 के करीब सवाल बनते हैं। अब देखिए, मेरा ही वीडियो नहीं, यहाँ बहुत सारे चैनल है, बहुत सारे चैनल के वीडियोस होते हैं और सबकी तो एक ही बात है, क्योंकि इसमें नया है क्या, तो फिर कुछ कलर भर देने से, कुछ नए तरीके से बता देने से चीजें तो याद नहीं रहेगी। मैं मानता हूं कि याद करने के लिए कोशिश आपको करना है, लेकिन मेरा कोशिश संपूर्ण रूप से यह है कि आप जो कोशिश कर रहे हैं आप संपूर्णतः उसे याद रख सकें। और याद रखने के लिए एक PDF file या एक वीडियो कभी भी सफिशिएंट नहीं होता है। तो सबसे पहले मैं आपको इस वीडियो के PDF file का, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन पे दिया गया है, उस पे ले जाने की कोशिश करूंगा। साथ ही साथ इसको सीखते हुए कैसे मैं याद रखूंगा, इस बात को भी जानना काफी जरूरी है, क्योंकि यही एक चीज है जिससे आप मेरे साथ जुड़ के दूसरों से बेहतर तरीके से आप याद कर पाएंगे। जी हाँ, इस शब्द को मैं दोहराना चाहूंगा कि मेरे साथ ये तो देखिए, ये काफी कॉमन चीज है, ऑलमोस्ट हर चैनल जो भी आपका जनरल अवेयरनेस का कोर्स कराता है वो इन चीजों को देता है, जिसमें नया कुछ भी नहीं है। लेकिन dd academy का नया एक ही चीज है कि वो इस बात पर गौर करता है कि ये चीजें आपको याद कैसे रहे, जो बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि वहीं से आप, अगर मैं इस काम में सक्सेसफुल होता हूं तो इसका मतलब है आप जो वीडियो देखते हैं उसको, तथ्य को अपने साथ लेकर जाते हैं एग्जाम हॉल में, जिससे 2 मार्क्स जो है, जैसे इस तरह के अंतर्राष्ट्रीय संगठन के मुख्यालय और अध्यक्ष पर जो सवाल होते हैं उससे कम से कम 1 से 2 मार्क्स के जो सवाल है वो आप सक्सेसफुल कर पाते हैं। ऐसे ही 1-2 1-2 मार्क्स जोड़ के ही एग्जाम पास होते हैं लोग, ये आप भी जानते हैं। तो चलिए पहले जरा इसका जो है हम PDF file को देखें। आप बोलेंगे भाई PDF file देखे में क्या है? PDF file देखने में ऐसे में कुछ नहीं है। मैं देखता हूं ये आपका PDF file है। देखिए ये PDF file जो है डिस्क्रिप्शन पे दिया गया है। हम इसलिए इसकी बात कर रहे हैं, जैसे हम पहले हम स्लाइड को पढ़ेंगे। चार स्लाइड को पढ़ने के बाद देखिए एक पांचवा स्लाइड जो है आपके इसमें वीडियो में होगा, क्या कहते हैं PDF file में होगा। यहाँ पे ये लिंक दिया हुआ है और जब इस लिंक को आप क्लिक करेंगे, मतलब सारे PDF के साथ दिया हुआ है, तो फिर आप एक टेस्ट में पहुंचेंगे। उस टेस्ट में क्या होगा, जैसे हम आप देख रहे हैं ये आपका खुल रहा है, आप देखिए, आप अंतर्राष्ट्रीय संगठन पार्ट 1, ये एक टेस्ट है। तो इस टेस्ट में हम बाद में आएंगे, पहले हम इस चीज को जानते हैं कि ये जो कैसे ये सारे चीजें होंगे, कैसे आप तैयारी करेंगे, सो that कि कुछ भी हो आप याद कर लें। चलिए शुरू करते हैं। तो पहला जो अब हम तथ्य के ऊपर जानना शुरू करेंगे वो है शार्क का फुल फॉर्म क्या है? South Asian Association of Regional Corporation. SAARC को बोलते हैं, इंग्लिश में hindi में बोलते हैं दक्षिण एशियाई क्षेत्रीय सहयोग संगठन। इसकी स्थापना 8 दिसंबर 1985 को हुआ था। स्थापना कब हुआ था? 8 दिसंबर 1985 को। मुख्यालय क्या है? काठमांडू में है, नेपाल में है। और इसके अध्यक्ष कौन है? अमजद हुसैन। देखिए शार्क का फुल फॉर्म कभी कभी पूछा जाता है। शार्क का फुल फॉर्म है South Asian Association of Regional Cooperation, दक्षिण एशियाई क्षेत्रीय सहयोग संगठन। इसकी स्थापना 8 दिसंबर 1985 को हुआ था। मुख्यालय कहाँ है? काठमांडू, नेपाल में है। अध्यक्ष कौन है? अमजद हुसैन है। तो हमें इन चीजों को बार बार ध्यान देना होगा। यहाँ पे देखो एक मुस्लिम है, अमजद हुसैन है, तो चलो अमजद, शार्क अमजद हुसैन, थोड़ा सा दिमाग में डाल लेते हैं। चलिए अब नेक्स्ट पे आते हैं। यूएनडीपी। यूएनडीपी का फुल फॉर्म क्या है? United Nations Development Programme. UNDP का फुल फॉर्म क्या है? यूनाइटेड नेशंस डेवलपमेंट प्रोग्राम, संयुक्त राष्ट्र विकास कार्यक्रम। स्थापना कब हुआ था? 22 नवंबर 1965 को। मुख्यालय कहाँ है? न्यूयॉर्क अमेरिका में है। अध्यक्ष कौन है इसके? अचीम स्टेनर। अचीम स्टेनर जो है ये इसके अध्यक्ष हैं। अब ये दूसरा हुआ यूएनडीपी। यूएनडीपी का फुल फॉर्म क्या है? यूनाइटेड नेशंस डेवलपमेंट प्रोग्राम, और इसके अध्यक्ष कौन है? अचीम स्टेनर। मुख्यालय न्यूयॉर्क अमेरिका। स्थापना 22 नवंबर 1965। अब नेक्स्ट पे आते हैं।
वाडा, वाडा क्या है? World anti doping agency. ये इस साल के लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। इसकी स्थापना 10 नवंबर 1999 को। मुख्यालय जो है मॉन्ट्रियल कनाडा है, मॉन्ट्रियल कनाडा है। अध्यक्ष जॉन फाहे है, जॉन फाहे है। इसकी मैटर क्या है? सबसे पहले कि ये 2019 का घटा हुआ है, पिछले साल जो है नवंबर महीने में घटा हुआ कहानी है। रूस पर इन्होंने बैन लगा दिया क्योंकि रूस के जो खिलाड़ी है मैक्सिमम आपके डोपिंग यूज कर रहे थे। इसके लिए रूस जो है किसी भी इंटरनेशनल ये में क्या कहते हैं खेल में अब भाग नहीं ले सकता है। ये वाडा द्वारा, वर्ल्ड एंटी डोपिंग एजेंसी द्वारा ये बैन लगाया गया है। ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, किसी न किसी सवाल में जरूर ये दिखेगा और याद रखेंगे। वाडा का फुल फॉर्म है वर्ल्ड एंटी डोपिंग एजेंसी और इसके जॉन फाहे हैं, इसके जो अध्यक्ष हैं। अब नेक्स्ट आते हैं <clears throat> WWF। ये WWF ये फंड का है, world wide fund for nature. WWF ये रेसलिंग का नहीं है, ये world wide fund for nature है। ये 29 अप्रैल 1961, 29 अप्रैल 1961 को इसकी स्थापना हुआ था और जो है मुख्यालय इसकी ग्लैंड स्विट्जरलैंड में है। इसके प्रेसिडेंट अभी जो है इंडियन है, इसलिए ये थोड़ा सा इंपॉर्टेंट हो जाता है, पवन सुखदेव है। इसके जो प्रेसिडेंट हैं पवन सुखदेव है। WWF के प्रेसिडेंट इंडियन है, पवन सुखदेव है। इनकी स्थापना 29 अप्रैल 1961 को हुई थी। मुख्यालय ग्लैंड स्विट्जरलैंड है। अब नेक्स्ट आते हैं वर्ल्ड कोर्ट। वर्ल्ड कोर्ट को क्या बोलते हैं? अंतरराष्ट्रीय न्यायालय, इंग्लिश में इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस। इसकी स्थापना 26 जून 1945 को हुई थी। मुख्यालय जो है the Hague Netherlands में है। और देखिए इनके भी जो वर्ल्ड कोर्ट के जो अभी अध्यक्ष हैं अब्दुल कावी यूसुफ हैं, अब्दुल कावी यूसुफ हैं। अब चलिए ये इस तरह करके मैंने 5 करके अभी मैं एक टेस्ट दूंगा। बेसिकली आप लोगों को पहले जो है सारा को एक साथ, जैसे 30 है 30 को पढ़ते हैं, फिर इसकी PDF को लेते हैं। PDF से पहले 5 नाम या 10 नाम को बढ़िया से देखते हैं, 10 नाम कैसे करते हैं तो अच्छा होता है। अब 10 नाम से करने के बाद देखिए PDF जब अच्छी तरह देख लेते हैं फिर टेस्ट देने जाते हैं। अब टेस्ट देने के लिए आप क्या करते हैं, जैसे मैंने देखा दिखाया है इस PDF में जो है ये अंतर्राष्ट्रीय संगठन पार्ट 1 है, इस पार्ट 1 को आप पहले क्लिक करते हैं। जैसे ही इस पार्ट 1 को क्लिक करते हैं तुरंत क्या है ये आपके पास खुल जाता है।
यहाँ पर देखिए ईमेल है, मैं यहाँ पर अपना ईमेल दे रहा हूँ, तो मैंने अपना देखिए ईमेल भर दिया। अब देखिए नेक्स्ट करते हैं। नेक्स्ट करने के बाद देखिए आप देखते हैं कि आपके मोबाइल में करें या आप सेट में करें, यहाँ पे देखिएगा अध्यक्ष कौन दिया हुआ है। आपके पास काफी छोटे दिख रहे होंगे ये, मैं जानता हूँ, मतलब समझ तो रहे हैं लेकिन बहुत ये दिख रहा होगा। देखिए यहाँ पे सारे ऑर्गेनाइजेशन है, यहाँ पे 5 सवाल हैं और इसके 5 जवाब है। मतलब है शार्क के जो है, शार्क के पूछा गया है कि आपका जो है कौन है, तो आप जानते हैं शार्क के मिस्टर अमजद हुसैन जो अध्यक्ष हैं, आपने इसमें किया टिक किया, देखिए ये बैंगनी कलर का हो गया। फिर है कि यूएनडीपी का, यूएनडीपी का देखिए अचीम स्टेनर है, यहाँ पे आपने क्लिक किया। फिर आप देखते हैं वाडा, वाडा आप जानते हैं कि इंडियन है, पवन सुखदेव जी हैं, वाडा आपने यहाँ पे क्लिक किया। फिर है WWF, वाडा का तो जॉन पाहे है, जॉन फाहे है वाडा का। WWF का इंडियन है पवन सुखदेव जी। तो देखिए यहाँ हमने WWF का पवन सुखदेव जी को किया। अब आते हैं वर्ल्ड कोर्ट का। वर्ल्ड कोर्ट का हम जानते हैं अब्दुल काफी यूसुफ जी हैं, यहाँ पर किया। ये करने के बाद देखिए आपका नेक्स्ट का आता है, आप नेक्स्ट को क्लिक करते हैं। जैसे नेक्स्ट को क्लिक करते हैं ये फिर आपको 5 सवाल और पूछता है। अब देखिए 5 सवाल का मैं पहले ही कर लेता हूं। जैसे ILO के हैं, ILO के गाय राइडर हैं, ओपेक के चलिए कर लेते हैं, ओपेक के है मोहम्मद बरकिंडो जी है, WTO के रोबोटो एजविडो है, IAEA के जो है राफेल मोरानी ग्रोप्सी है, और G20 के किंग सलमान है। ठीक है, अब ये करने के बाद आप देखते हैं यहाँ पे send me a copy of my responses, इसको क्लिक करते हैं और ये सबमिट के बटन को दबा देते हैं। तो देखिए क्या होता है, इसे होता क्या है, ये जब करते हैं तो आपका देखिए टेस्ट कंप्लीट हो जाता है, ये व्यू स्कोर आते हैं। अब आपको यहाँ पे स्कोर दिखता है, तो बोलते हैं इससे फायदा क्या हुआ, यही तो चीज है। देखिए 10 में से 10 मिला हुआ है और आपके क्या सही है क्या गलत है, ये सब सही है। अब ये सही को देखते हैं। देखिए इस तरह के टेस्ट जो है एकमात्र रास्ता है कि आपको चीजें याद रहे, और इसके लिए ना कोई पैसे लगते हैं, कुछ नहीं लगते हैं। <clears throat> अब है कि आप जब डिस्क्रिप्शन से इस PDF फाइल को रख लेते हैं, यहां तक कि दोस्तों को आप शेयर करते हैं उनके पास ही, चूंकि इस PDF file में ही सारे एग्जाम के आपके लिंक दिए हुए हैं, तो वो भी चले जाते हैं, उनसे वो भी कर पाते हैं। मतलब कोई भी टेस्ट को दे सकता है। और इसका नियम ही है कि आप 10 पहले इसको सीखते हैं, पॉइंट को सीखते हैं, फिर टेस्ट देते हैं, फिर 10 पॉइंट को सीखते हैं, फिर टेस्ट देते हैं। तो 3 बार में ये जो है आपका टोटल जो है आप वीडियो को याद कर लेते हैं, जो सबसे बड़ी जरूरी है, क्योंकि उसी से कुछ चीजें कोई फायदा हो सकता है। नहीं तो आप जानते हैं इस तरह कितने सारे चीजों को याद करना है, तो फिर अगर कोई भी रास्ता नहीं है, विकल्प क्या है, अब कितना रट्टा मारेंगे। और वो सब जो है ट्रिक्स विक्स वो सब बेकार की बातें होती है। कोई ट्रिक्स में क्या है कि आप कुछ नाम याद कर सकते हैं, लेकिन बहुत सारे नाम उस तरह से याद नहीं कर सकते हैं। वो तो आप टेस्ट देते हैं, टेस्ट देने का मतलब क्या होता है, आपको जैसे ही देखते हैं आपको कुछ नाम याद आ जाते हैं, मतलब वो आपके दिमाग में है। कुछ नाम आपको याद नहीं होते, वो गलत होते हैं। जो गलत होते हैं उसी को आप रट के सही कर लेते हैं, उससे आपका वक्त कम हो जाता है। चलिए अब नेक्स्ट सवाल पे चलते हैं। और मैंने जो बोला हुआ है वही है कि सबसे है कि देखिए शेयर कीजिए दोस्तों के बीच, ये काफी जरूरी है। मैंने अभी बताया जो इस तरह के लिंक दिए हैं, जैसे संगठन पार्ट 1 में क्या है, हमने अध्यक्ष को साथ पूछा हुआ है। पार्ट 2 में क्या है, हेडक्वार्टर पूछा हुआ है। यहाँ थर्ड पार्ट 3 में फुल फॉर्म दिया हुआ है। इस तरह करके इसमें सवाल रखे हुए हैं। तो आप करते हैं, करने के बाद जो है अल्टीमेटली आप देते हुए जाते हैं इस तरह की परीक्षाएं और आप चीजों को सीख लेते हैं। और इस PDF file को जब आप रखते हैं, इसके लिंक भी आपके पास बराबर रहता है। ऐसा नहीं कि आज सीखे फिर परीक्षा के पहले ये सारे चीज आपके पास नहीं है, क्या फायदा है। परीक्षा के पहले आप इसको एक बार टेस्ट देके ये पता लगा लेते हैं कि आपके दिमाग से क्या उतर गया है, उसका आप टेस्ट फिर रट लेते हैं, फिर आपकी तैयारी संपूर्ण हो जाता है। चलिए अब नेक्स्ट सवाल पे आते हैं। ILO international labour organisation, या इसे hindi में बोलते हैं अंतर्राष्ट्रीय श्रम संघ, इसकी जो स्थापना हुई थी 29 अक्टूबर 1919 को हुई थी। देखिए इसकी मुख्यालय जो ILO international labour organisation का है जेनेवा स्विट्जरलैंड में है, और इसके अध्यक्ष है गॉय रॉयडर। ये गॉय है या गाय हुआ है, गॉय रॉयडर है। तो ILO के जो अध्यक्ष हैं गॉय रॉयडर हैं। स्थापना 29 अक्टूबर 1919 को हुआ था और इसकी जो मुख्यालय है वो जेनेवा स्विट्जरलैंड में है। अब नेक्स्ट आते हैं ओपेक। ओपेक का फुल फॉर्म है organisation of the petroleum exporting countries.
या hindi में बोलते हैं तो पेट्रोलियम निर्यातक राष्ट्र संगठन। इसकी स्थापना जनवरी 1961 को हुई थी। मुख्यालय इसका वियना ऑस्ट्रिया में, ऑस्ट्रेलिया नहीं ऑस्ट्रिया में है। और इसके अध्यक्ष जो है मोहम्मद बर्किंडो हैं। तो ओपेक के जो अध्यक्ष हैं मोहम्मद बर्किंडो हैं और ओपेक की स्थापना जनवरी 1961 को हुआ है। ओपेक का मुख्यालय वियना ऑस्ट्रिया है। ओपेक का फुल फॉर्म है organisation of the petroleum exporting countries या पेट्रोलियम निर्यातक राष्ट्र संगठन। अब नेक्स्ट आते हैं WTO, world trade organisation, या hindi में बोले तो विश्व व्यापार संगठन। तो विश्व व्यापार संगठन की स्थापना 1995 में 1 जनवरी को हुआ था। इसका भी मुख्यालय जिनेवा स्विट्जरलैंड में है। इसके अध्यक्ष जो है रोबर्टो एजिवेडो है। WTO के अध्यक्ष हैं रोबर्टो एजिवेडो। WTO के अध्यक्ष हैं रोबर्टो एजिवेडो। मुख्यालय है जिनेवा स्विट्जरलैंड। अब नेक्स्ट आते हैं IAEA। इसका फुल फॉर्म क्या है? International atomic energy agency. International atomic energy agency या hindi में बोले अंतर्राष्ट्रीय परमाणु ऊर्जा अभिकरण। इसकी स्थापना 29 जुलाई 1957 को हुई थी। इसकी मुख्यालय वियना ऑस्ट्रिया में है। इसके जो अध्यक्ष हैं अभी राफेल मैरियानो ग्रॉसी हैं। राफेल मैरियानो ग्रॉसी जो है IEA के अध्यक्ष हैं, राफेल मैरियानो ग्रॉसी। अब नेक्स्ट आते हैं, देखिए ये है बिम्स्टेक, BIMSTEC। इसका बड़ा लंबा चौड़ा नाम है, Bay of Bengal initiative for multi sectoral technical and economic corporation. BIMSTEC का फुल फॉर्म है Bay of Bengal. Bay of Bengal जो है देखो ये एक ही बी से बोला गया है, इनिशिएटिव का आई है, फॉर मल्टी सेक्टरल का एम है, एस है, टेक्निकल का टी है, एंड इकोनॉमिक का ई है, कॉरपोरेशन का सी है। इसके अंदर में जो देश हैं वो देख लेते हैं। बांग्लादेश है, भूटान है, इंडिया है, म्यांमार है, नेपाल है, श्रीलंका है, थाईलैंड है। कितने हुए? 1 2 3 4 5 6 7। ये 7 देशों का समूह है, बिम्स्टेक है। इसको hindi में क्या बोला जाता है? बंगाल की खाड़ी बहुक्षेत्रीय तकनीकी और आर्थिक सहयोग उपक्रम।
बंगाल की खाड़ी बहुक्षेत्रीय तकनीकी और आर्थिक सहयोग उपक्रम। इसकी स्थापना हाल ही में हुई है 6 जून 1997 में। इसका जो हेडक्वार्टर है ढाका बांग्लादेश में है। बिम्स्टेक का हेडक्वार्टर क्या है? ढाका बांग्लादेश में है। अब नेक्स्ट आते हैं G20, group of 20। याद रखेंगे इसमें दो बार सवाल पूछा गया है। इसमें जो 19 देश हैं और यूरोपीय यूनियन है, यूरोपीय संघ है, तो G20 में एक यूरोपीय देशों का संघ है प्लस 19 देश हैं। ये बराबर पूछा जाता है, ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है। इसकी स्थापना भी देखो 1999 26 सितंबर को हुआ था। इसके 2019 में, मतलब पिछले साल जो है शिंजो अबे थे, और अभी जो है 2020 में जो इसके जो आपके चेयरमैन या अध्यक्ष हैं वो है आपका ये रियाद में इसका ये होने वाला है, क्या कहते हैं, बैठक होने वाला है, किंग सलमान बिन अब्दुलाजीज अल सौद, जो आपके UAE के आपके राजा हैं, वो इसके चेयरमैन हैं। तो G20 याद रखेंगे, 19 देश और एक यूरोपीय संघ है। स्थापना 26 सितंबर 1999 को हुआ है। 2019 के जो है शिंजो अबे है, और अभी के जो चेयरमैन 2020 के हैं वो राजा सलमान जो है, किंग सलमान बिन अब्दुलाजीज है जी हैं, अल सऊद है। अब नेक्स्ट आते हैं IMF। IMF का फुल फॉर्म है इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड, अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष। स्थापना 27 दिसंबर 1945 को हुआ है। मुख्यालय इसका वाशिंगटन DC है। देखिए DC जो है इसे डिस्ट्रिक्ट ऑफ कोलंबिया, ये आपके अमेरिका का एक डिस्ट्रिक्ट है, तो इस डिस्ट्रिक्ट को DC बोलते हैं। इसका मतलब होता है डिस्ट्रिक्ट ऑफ कोलंबिया। और इसके अंदर में शहर है वाशिंगटन, जहां पर IMF जो इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड की ऑफिस है, और इसकी अध्यक्ष है क्रिस्टलिना जॉर्जीवा। इसकी अध्यक्ष जो है वो है क्रिस्टलिना जॉर्जीवा। अब नेक्स्ट आते आइए, IMF हो गया। ATP, ये है association of tennis professional, association of tennis professional. इसकी स्थापना सितंबर 1972 को हुई थी। मुख्यालय इसकी लंदन ब्रिटेन में है, और ATP के जो अध्यक्ष हैं वो हैं क्रिस कैरमोरे।
एटीपी के अध्यक्ष जो है क्रिस कैरमोरे। फिर से दोहराता हूं, देखिए इस तरह के जो वीडियो हैं, इन वीडियो को याद करना अपने आप में एक चैलेंज होता है। तो इसके PDF file को पहले लें, आप दोस्तों को इसे शेयर करें, क्योंकि PDF file में ही जो है टेस्ट देने की सुविधा है। आप जितनी बार चाहे टेस्ट दें, आप अनंत बार, 2 लाख बार दीजिए, कोई प्रॉब्लम नहीं है। 2 करोड़ बार टेस्ट दीजिए, कोई प्रॉब्लम नहीं है, मतलब कोई पैसे नहीं लगते, कुछ नहीं लगते हैं। तो फिर यही एक चीज है कि मेरे साथ अगर जुड़े रहते हैं तो फिर ये चीज होता है कि आप जो भी याद करते हैं तो याद करने की सुविधा दिया हुआ रहता है, क्योंकि एक PDF दे के रख के आप क्या करेंगे। तो यहाँ PDF रखने से क्या होता है, आप एक बार में देखे चीजों को, फिर टेस्ट दे दे के सबको याद कर लेते हैं। चलिए नेक्स्ट आते हैं एशियन, ASEAN, इसका फुल फॉर्म क्या है? Association of South East Asian Nation, Association of South East Asian Nation, दक्षिण पूर्वी एशियाई राष्ट्रों का संगठन। देखिए अब इन सब के बारे में थोड़ा बहुत और भी जानना जरूरी है, जिसके बारे में हम आगे चर्चा करेंगे। आज तो इसके मेन मुद्दे को हम चर्चा कर रहे हैं, वो है एशियन की स्थापना जो है, दक्षिण पूर्वी एशियाई राष्ट्रों का संगठन, इसकी स्थापना जो हुई थी 8 अगस्त 1967 में हुई थी। मुख्यालय इसकी जकार्ता इंडोनेशिया में है। अध्यक्ष इसके जो है ली सुन लुंग है, अध्यक्ष इसके ली सीन लुंग है। महासचिव है लिम जैक हुई, महासचिव इसके जो है लिम जैक हुई है। एशियन है Association of South East Asian Nations. अब नेक्स्ट आते हैं फीफा, फुटबॉल के से जुड़ा हुआ है। Federation International Football Association FIFA का है। फेडरेशन एफ से फेडरेशन, आई से इंटरनेशनल, एफ से फुटबॉल, ए से association, Federation International Football Association. इसकी स्थापना जो हुई है 21 मई 1904 को हुई है। मुख्यालय इसकी ज्यूरिख स्विट्जरलैंड में है। इसके जो अध्यक्ष हैं जियानी इन्फेंटिनो है। इसके अध्यक्ष जो हैं जियानी इन्फेंटिनो है। अब नेक्स्ट आते हैं आईओसी, इंटरनेशनल ओलंपिक कमेटी, बहुत पुरानी है। इंटरनेशनल ओलंपिक कमेटी, अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक समिति, इसकी स्थापना 23 जून 1894 को हुआ था। 23 जून 1894, 1900 नहीं भैया, ध्यान दे देना, 1894 को हुआ था। मुख्यालय लुसाने स्विट्जरलैंड। देखिए ये जो मैंने बोला ना कि आईओसी की स्थापना 1894 को हुआ था, डेट उतना ज्यादा महत्वपूर्ण नहीं है, क्योंकि आपको जब भी ये टेस्ट आते हैं तो आपको 1894 के साथ 23 जून ही आएंगे, शायद कहीं दो डेट अलग अलग दिया हो।
तो डेट नहीं, ईयर जो है बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट होता है। तो आईओसी का मुख्यालय लुसाने स्विट्जरलैंड में है और थॉमस वॉच जो है ये इसके अभी अध्यक्ष है। आईओसी के अध्यक्ष है थॉमस वॉच और ये अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक समिति है। इसकी स्थापना 23 जून 1894 को हुआ था। मुख्यालय इसका लुसाने स्विट्जरलैंड है। अब नेक्स्ट आते हैं यूनेस्को। यूनेस्को का फुल फॉर्म है United Nation Educational Scientific and Cultural Organisation. U से यूनाइटेड, एन से नेशन, ई से एडुकेशनल, एस से साइंटिफिक, सी से कल्चरल, ओ से ऑर्गेनाइजेशन। संयुक्त राष्ट्र शैक्षिक, वैज्ञानिक एवं सांस्कृतिक संगठन। स्थापना हुआ इसका 4 नवंबर 1946 को। मुख्यालय इसका पेरिस फ्रांस में है। अध्यक्ष इसके आंद्रे अजोले है। इसके यूनेस्को के अध्यक्ष कौन है? आंद्रे अजोले है। यूनेस्को का फुल फॉर्म है United Nations Educational Scientific and Cultural Organisation. अब नेक्स्ट आते हैं BCCI, Board of Control for Cricket in India. BCCI full form क्या है? Board of Control for Cricket in India, भारतीय क्रिकेट नियंत्रण बोर्ड। और इसकी स्थापना 1928 में हुई है। इसकी मुख्यालय मुंबई में है। अभी जो अध्यक्ष हैं सौरव गांगुली हैं। ये भी अध्यक्ष कौन है? सौरव गांगुली। ये तो नाम याद रहेगा, बड़े आराम से याद रहेगा। अब नेक्स्ट आते हैं यूएन मतलब यूनाइटेड नेशन या संयुक्त राष्ट्र। स्थापना हुआ है 24 अक्टूबर 1945, 47 को हम स्वाधीन हुए, 2 साल पहले हुआ है। मुख्यालय इसका न्यूयॉर्क अमेरिका में है। अध्यक्ष जो है एंटोनियो गुटेरेस हैं। अध्यक्ष हैं एंटोनियो गुटेरेस। ये यूनाइटेड नेशंस की बात हुई। अब आगे बढ़ते हैं एडीबी मतलब एशियन डेवलपमेंट बैंक, एशियाई विकास बैंक। इसकी स्थापना 19 दिसंबर 1966 को हुआ है। इसकी मुख्यालय जो मनीला फिलीपींस में है और इसके अध्यक्ष है Masatsugu Asakawa. ADB Asian Development Bank, एशियाई विकास बैंक है। स्थापना 1966 को हुआ है। मुख्यालय मनीला फिलीपींस में है। अध्यक्ष जो है मात्सुगु अस्कावा है। अब नेक्स्ट आते हैं RBI, Reserve Bank of India, भारतीय रिजर्व बैंक। स्थापना 1 अप्रैल 1935 को हुआ है। मुख्यालय मुंबई में है और गवर्नर शक्तिकांत दास हैं। ये वीडियो अगर आपको अच्छा लगे तो अवश्य शेयर करें अपने दोस्तों के साथ, क्योंकि इसमें उनको आप बताते हैं कि कैसे टेस्ट देने की सुविधा है, जिस स्टेट से चीजों को याद रखा जा सकता है, परीक्षा के पहले रिवीजन दिया जा सकता है, जो अपने आप में अत्यंत आवश्यक है। अब नेक्स्ट आते हैं डीआरडीओ। डीआरडीओ का फुल फॉर्म है defence research and development organisation, रक्षा अनुसंधान एवं विकास संगठन। स्थापना 1958 में हुआ है। मुख्यालय नई दिल्ली में है और अध्यक्ष जो है जी सतीश रेड्डी। काफी इंपॉर्टेंट है। DRDO defence research and development organisation, full form है रक्षा अनुसंधान एवं विकास संगठन। स्थापना 1958, मुख्यालय नई दिल्ली, अध्यक्ष जी सतीश रेड्डी। अब नेक्स्ट आते हैं इसरो। इसरो का फुल फॉर्म है इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन, भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन। स्थापना हुई है 15 अगस्त 1969, मुख्यालय है बेंगलुरु, संस्थापक है विक्रम साराभाई, अध्यक्ष जो है के सिवन है। इसरो के इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन, स्थापना 15 अगस्त 1969, मुख्यालय बेंगलुरु, संस्थापक विक्रम साराभाई ने इस इसरो का स्थापना किया था और अभी अध्यक्ष जो है के सिवन है। अब नेक्स्ट आते हैं वर्ल्ड बैंक, विश्व बैंक। वर्ल्ड बैंक की स्थापना जुलाई 1944 को हुई थी। मुख्यालय वाशिंगटन डीसी है। डीसी का मतलब होता है डिस्ट्रिक्ट ऑफ कोलंबिया। अध्यक्ष है डेविड मलपास है। वर्ल्ड बैंक के का hindi में विश्व बैंक है, इसके अध्यक्ष डेविड मलपास है। मुख्यालय इसकी वाशिंगटन डीसी में है। स्थापना इसकी 1944 में हुई थी। अब नेक्स्ट आते हैं यूनिसेफ। ये देखो, यू से यूनाइटेड, एन से नेशन, आई से इंटरनेशनल, सी से चिल्ड्रंस, ई से इमरजेंसी, एफ से फंड। तो United Nations International Children's Emergency Fund, संयुक्त राष्ट्र बाल कोष इसे बोला जाता है। स्थापना इसकी 11 दिसंबर 1946 को हुआ है। मुख्यालय इसका न्यूयॉर्क अमेरिका में है और इसकी जो अभी जो अध्यक्ष हैं हेनरीटा फोर है। हेनरीटा फोर जो है वो यूनिसेफ के अभी अध्यक्ष है, संयुक्त राष्ट्र बाल कोष, जिसकी स्थापना 1946 को हुई थी। मुख्यालय न्यूयॉर्क अमेरिका में है। और नेक्स्ट आते हैं आईसीसी, इंटरनेशनल क्रिकेट काउंसिल, अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट परिषद। इसकी स्थापना 15 जून 1909 को हुआ था। मुख्यालय इसकी दुबई यूएई में है। इसके सीईओ हैं मनु साहनी। देखो दोनों ही इंडियन है, सीईओ है मनु साहनी और अध्यक्ष है शशांक मनोहर। आईसीसी के अध्यक्ष है शशांक मनोहर, सीईओ है मनु साहनी। स्थापना 1909 को हुआ था। मुख्यालय इसकी दुबई में है। अब नेक्स्ट आते हैं WHO, world health organisation या विश्व स्वास्थ्य संगठन। WHO world health organisation, विश्व स्वास्थ्य संगठन, स्थापना 7 अप्रैल 1948 को हुआ है। मुख्यालय इसका जेनेवा स्विट्जरलैंड में है। मुख्यालय का जेनेवा स्विट्जरलैंड में है। अध्यक्ष इसके टेड्रोस एड्रेनाम हैं। टेड्रोस एड्रेनाम जो है वो WHO के अध्यक्ष हैं। अब नेक्स्ट आते हैं नासा। नासा है National Aeronautics and Space Agency, जो अमेरिका की संस्था है। नासा है National Aeronautics and Space Agency, राष्ट्रीय वैमानिकी और अंतरिक्ष प्रबंधन। इसकी स्थापना 1958 में हुई थी। मुख्यालय इसकी वाशिंगटन डिस्ट्रिक्ट ऑफ कोलंबिया है और इसके अध्यक्ष जो है जिम ब्रिडेनस्टाइन है। जिम ब्रिडेनस्टाइन है। नासा के अध्यक्ष हैं जिम ब्रिडेनस्टाइन। नासा का फुल फॉर्म है National Aeronautics and Space Agency. स्थापना 29 जुलाई 1958 को हुई थी। मुख्यालय वाशिंगटन डीसी में है। अब नेक्स्ट आते हैं NATO, the North Atlantic Treaty Organization. NATO का फुल फॉर्म है the North Atlantic Treaty Organization. Hindi में बोले तो उत्तरी अटलांटिक संधि संगठन। hindi में उत्तरी अटलांटिक संधि संगठन। स्थापना 4 अप्रैल 1949 और इसकी मुख्यालय ब्रुसेल्स बेल्जियम में है। इसकी है ब्रुसेल्स बेल्जियम में है। और नेटो के अध्यक्ष जो हैं जेंस स्टोल्टेनबर्ग हैं। जेंस स्टोल्टेनबर्ग जो है नेटो के अभी अध्यक्ष हैं। अब नेक्स्ट आते हैं SCO, Shanghai Cooperation Organisation, Shanghai सहयोग संगठन, शंघाई कॉपरेशन ऑर्गेनाइजेशन, hindi में बोले तो शंघाई सहयोग संगठन। देखिए इसकी जो स्थापना हुई है, ये मैं मेंबरशिप डेट को लेके बोल रहा हूं, थोड़े से डेट में आपके अंतर आ जाते हैं। 26 अप्रैल 1996 में 6 कंट्री इसके पहले, 5 कंट्री इसके पहले मेंबर बने। कौन कौन थे? चाइना, कजाकिस्तान, किर्गिस्तान, रशिया और तजिकिस्तान। उसके बाद उज्बेकिस्तान 2001 में जुड़ा और 2016 में, बेसिकली 24 जून 2016 को भारत और पाकिस्तान को निमंत्रण किया था और उन्हें फुल मेंबरशिप मिला 9 जून 2017 को। इस तरह से ये शंघाई कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन जो है आज के डेट में जो ये 8 कंट्रियों का है, इसकी मुख्यालय जो है बीजिंग चीन में है। तो शंघाई कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन इसकी स्थापना 1996 से शुरू हुई है, कंप्लीट हुई है 2016 में, मतलब 2017 में पकड़ लीजिए जब ये इसके दोनों हम लोग मेंबर बने। 2016 में हमें ये किया गया था, इनवाइट किया गया था। मुख्यालय इसकी बीजिंग चीन में है। अब नेक्स्ट आते हैं, और आज का क्लास यहीं समाप्त होता है। फिर से मैं दोहराता हूं, फिर से याद दिलाता हूं आप लोगों को कि जैसे मैंने बोला है कि देखेंगे कि इसकी जो है आपका जो क्या कहते हैं PDF file है जो डिस्क्रिप्शन पे दिया हुआ है, उस डिस्क्रिप्शन से PDF file के लिंक को अवश्य आप लें और इस PDF file से जो है आप हर 10 को पढ़ने के बाद जिस तरह की टेस्ट की मैंने बात किया हुआ है, PDF file में ही लिंक दिया हुआ है, जैसे आप देख रहे हैं, इन लिंकों से आप टेस्ट देते हैं, टेस्ट देके चीजों को याद रखते हैं। याद रखेंगे कि ये बातें कुछ आपके लिए नहीं हो सकती है, लेकिन इसे अगर आप अपने प्रैक्टिस में ले आते हैं तो फिर जीत आपकी हर हालत में होती है। आप बड़े जो सागर को है गागर में भरने को सफल हो जाते हैं। तो आज इन्हीं बातों के साथ आपसे विदा लेता हूं। Okay then, bye bye, thank you, जय हिंद। साथ ही साथ अगर आपने सब्सक्राइब न किया है तो रिक्वेस्ट है कि सब्सक्राइब करें, दोस्तों में शेयर करें और मुझे उत्साह दें कि मैं इस तरह से वीडियो आपके लिए लाता रहूं। ओके then, जय हिंद।